हम लोग अभी निकुंज और मैं आ, कुछ मिनिस्ट्री में मिल के आए थे दिल्ली में पंद्रह बीस दिन पहले, और सारा फोकस जो हमें बड़े बाबू लोगों से मिल के आया वो यही था कि एफिशिएंसी बढ़ानी है पीएसयूज की, ताकि वो ज़्यादा प्रॉफिट कमाएं, ताकि वो ज़्यादा डिविडेंड दें, क्योंकि सरकार का जो इनकम होती है वो डिविडेंड इनकम होती है बड़ी पीएसयू कंपनी से।
हम्म। हम्म। Sure. हम्म। हम्म। Correct. हम्म।
तो इनके ऊपर आप नज़र बना के रखें। अविनाश, देखिए जो Coal India, NTPC, R E C, PFC, defence PSUs, railway PSUs काफ़ी चल भी गए। जी हाँ, हो सकता है यहाँ से और भी चलें, बिल्कुल चलें, क्योंकि ओनरशिप है नहीं, बट प्योरली अगर वैल्यूएशन की बात करें तो डीप अंडर वैल्यूड पीएसयूज में कौन से नाम निकल के आते हैं अगर मैं आपसे पूछूं तो?
नहीं, मुझे लग रहा है कि अजय देखिए, जो डीप अंडर वैल्यूड स्टॉक्स है उसमें तो यू नो जो अपस्ट्रीम कंपनीज है जैसे ओएनजीसी है, काफी यू नो स्टॉक में प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो बहुत ही तगड़े नंबर्स इस बार आ गए। उसके बाद आरईसी है, मुझे लग रहा है कि आरईसी में भी बहुत अच्छे नंबर्स आ गए हैं। जैसे कि पावर का तो का जो थीम है पावर डिस्ट्रीब्यूशन, पावर जनरेशन, यहाँ पे हमको लग रहा है कि अगले डेढ़ दो साल यू नो ये ग्रोथ मोमेंटम कंटिन्यू होगा। और डेफिनेटली अगर डिफेंस स्पेस की बात करें तो देखिए यू नो काफी नोटिसेबल कंपनीज है जैसे कोचिन शिपयार्ड है, माजगांव है। ऑल्दो स्टॉक्स पिछले दो साल में काफी बड़े हैं, लेकिन ऑर्डर बुक भी अगले दो तीन साल के लिए काफी यू नो सिग्निफिकेंट है। तो मुझे लग रहा है कि देखिए one can not ignore the defence space, specifically marine defence पे। और यहाँ पे कोचिन, फिर उसके बाद मझगांव डॉक, उसके बाद आरईसी, मुझे लग रहा है कि ये सारे स्टॉक्स अगर कोई डेढ़ दो साल भी पकड़ता है तो अच्छी खासी कमाई होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि अक्रॉस द बोर्ड हमने देखा है कि top line growth, profitability, order book, ये सारे पैरामीटर्स पे ये कंपनीज ने बहुत अच्छा काम।